कश्मीर से अनुच्छेद 370 निष्प्रभाव करने के बाद तिलमिलाया पाकिस्तान भारत के साथ जंग की तैयारी में जुटा हुआ है। जी हां, दरअसल पाक एलओसी पर 6 ब्रिगेड सेना तैनाती की योजना बना रहा है। वहीं पाक सेना का मानना है कि भारत उसे नीलम नदी से पीछे धकेलना चाह रहा है। यहां पाक फौज की साजिश कि भारतीय सेना नीलम पार करे ताकि निकल ना सके और युद्ध का प्रारंभ किया जा सके।
जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के बाद भारत पाकिस्तान के रिश्तों में एक बार फिर तल्खी आ गई है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान एक और दुनिया से कश्मीर मसले पर कूटनीतिक मदद की अपील कर रहे हैं। वहीं पाकिस्तान आर्मी ने चुपचाप पीओके में अपनी गतिविधि बढ़ा दी है। बालाकोट हमले से सीख लेते हुए आर्मी इस बार पहले से कहीं ज्यादा सोच समझकर रणनीति बना रही है। इसलिए घाटी से 370 हटने के अगले दिन से ही पाक सेना एलओसी पर सक्रिय हो गई। पाक आर्मी के विश्वस्त सूत्रों के मुताबिक सेना भारत के साथ एक छोटे युद्ध की तैयारी में जुटी है। आर्मी के अफसर कश्मीर में स्टेटस को बदलने के बाद सैन्य जवाब देने के लिए रणनीति बना रहे हैं। पाक मिलिट्री के एक कमांडिंग अफसर जो पीओके दाना सेक्टर में तैनात हैं, उन्होंने बताया कि मौजूदा हालात किसी युद्ध की तैयारी से कम नहीं है। एलओसी के करीब जिस तरह से गोला बारूद और साजो सामान इकट्ठा किया जा रहा है, वो तरीका सामान्य नहीं है। हालात से ऐसा लगता है कि युद्ध कभी भी छिड़ सकता है। पाकिस्तान आर्मी के ही एक अन्य उच्च स्तरीय सूत्र ने बताया कि एलओसी के हर क्षेत्र में सेना की 6 ब्रिगेड जमा की जा रही है। सेना का मुख्य फोकस दाना और बाग सेक्टर में है, क्योंकि लॉजिस्टिक और रणनीतिक रूप से ये क्षेत्र बेहद अहम है। इन ब्रिगेड्स के साथ हैवी आर्टिलरी भी इस इलाकों में पहुंचाई जा रही है। सबसे ज्यादा हैवी आर्टिलरी बाग, लीपा और चम सेक्टर में ही जुटाई जा रही है। इस्लामाबाद की मिलिट्री और पॉलिटिकल गलियारों में भी ये सुगबुगाहट है कि पाकिस्तान युद्ध की तैयारी में जुट गया है। पाक फौज के एक उच्च स्तरीय अफसर ने बताया कि कब युद्ध शुरू हो जाएगा ये कहना मुश्किल है, पर यह तय है कि भारत और पाकिस्तान की सेनाएं युद्ध के लिए तैयार हैं। ये भी तय है कि जो कुछ भी होना है वह सितंबर से अक्टूबर के बीच में ही होना है, क्योंकि फिर बर्फ पड़ना शुरू हो जाएगी और युद्ध लड़ना असंभव हो जाएगा। पाक सेना का मानना है कि बर्फ पड़ने से पहले भारत उन्हें नीलम नदी से पीछे धकेलना चाहता है। फिर अगली गर्मी तक के लिए दोनों सेनाओं का ये स्टैंड स्टिल पोजीशन बन जाएगा। अगर ऐसा होता है तो सेना हर हालत में इसे रोकेगी।
पाक के प्रधानमंत्री ने एक साक्षात्कार में कहा था कि भारत से बात करने का कोई तुक नहीं बनता। वहीं पाकिस्तान के नामी पत्रकार कामरान खान कहते हैं कि सेना युद्ध के लिए तैयारी शुरू कर चुकी है। आर्मी चीफ ने कहा कि भारत के हमले का जवाब देने को तैयार।
एलओसी पर तैनात सेना के एक अफसर ने बताया कि फौज का फोकस इस बात पर है कि किसी उकसावे में भारतीय सेना अक्टूबर से पहले नीलम पार कर ले। यदि ऐसा होता है तो बर्फबारी के बाद पोजीशन को होल्ड करना भारतीय सेना के लिए महंगा पड़ सकता है। ऐसे में अगर वे पीछे हटते हैं या नहीं, दोनों ही सूरत में नुकसान भारत का ही होगा। पहले एक पोस्ट पर एक ट्रक एम्यूनिशन काफी होता है, पर दो पहले ही पहुंच चुके हैं। 21 अगस्त को न्यूयॉर्क टाइम्स को दिए इंटरव्यू में इमरान खान ने कहा था कि अब भारत से बात करने का कोई तुक नहीं बनता है। पाक के सैन्य और सामरिक विशेषज्ञों का मानना है कि इमरान के बयान से ये कहा जा सकता है कि पाक सेना अब वार्ता नहीं, युद्ध की तैयारी कर रही है। पाकिस्तान के नामी पत्रकार नुसरत जावेद ने कहा है कि पाकिस्तान आगे बढ़कर मामले को तूल नहीं देगा और रणनीति के अनुसार भारत के एडवेंचर को सहने की कोशिश करेगा ताकि उसे कम नुकसान हो। पत्रकार कामरान खान कहते हैं कि फौज काम शुरू कर चुकी है। पाक इस बार डिफेंसिव नहीं होगा क्योंकि समझौते और दस्तावेज अब बेकार हो चुके हैं। इस बीच पाकिस्तान के chief of army staff general Qamar Javed Bajwa ने कहा कि उनकी सेना भारत की गतिविधियों पर नजर रखे हुए है। भारत की किसी भी हमले का जवाब देने के लिए हमारी सेना पूरी तरह तैयार है। बाजवा ने ये बातें शनिवार को गिलगिट में सेना मुख्यालय के दौरे पर कही। इमरान सरकार ने 19 अगस्त को ही बाजवा का कार्यकाल 3 साल के लिए बढ़ा दिया था। कार्यकाल बढ़ाने से इमरान की विपक्षी दलों ने जमकर आलोचना की थी और कहा था कि देश में और भी काबिल लोग हैं। आर्मी चीफ बाजवा ने हाल ही में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का दौरा किया था। फैक्ट्री के सूत्रों ने बताया कि बाजवा का यह दौरा सुनियोजित था और पाकिस्तान की सबसे बड़ी हथियार फैक्ट्री में कई घंटे बिताए। उन्होंने फैक्ट्री में उत्पादन का डिटेल मुआयना भी किया। Bureau report, Prime TV.